हालो एर्वान वेलकम टू आवर यूटूब चैनल फ्रेंज देखे आज के इस सेशन में हम बहुत ही इंपोर्टन क्यूसंस की बात करेंगे और यहां पर आज के सेशन में हमने लिए हैं इकोनोमिक्स के यह ऐसे क्यूसंस को यहां पर रखा है जो बार बार रिपीट होते हैं जैसे का एकजाम हो चाहे रेलवे का एकजाम हो किसी ना किसी एकजाम में पूछे गए क्यूसंस हैं बहुत बार रिपीट हो हैं उन क्यूसंस को यहां पर लिया गया है तो चलो गाईस ब वीडियो अगर आपको पसाद आता है तो लाइक और शेर जरू कर दीजिएगा ताकि देखेए ज़्यादा ज़्यादा लोग यहां पर जुड़ पाएंगे तो चलू देखते हैं पहला कूशन और पहला कूशन आपके सामने है कि भारत में सामान और सेवा कर या निकी जो जी एक जुलाई 2017 या फिर 26 नॉमबर 2017 तो गाईस यहां पर भारत का पूचा है और भारत की बात करें तो भारत में GST सुरू हुआ कभ एक जुलाई 2017 को आंसर जो हो जाएगा option C है यहां पर correct आंसर हो जाएगा गाईस देखिए GST के बात करें तो इस पर अलग से वीडियो बनाया करें डाला हुआ है तो उसका जो लिंक को प्रोवाइड कर दिया जाएगा description box में या वीडियो के last में हाँ यहां पर एक और चीज आपको देखनी है कई बार एक और क्यूशन पूछा जाता है GST की full form पूछली जाती है तो हिंदी में आप देख सकते हो क्या है GST की full form सामान और सेवा कर और इंगलिज में बात करें goods and service tax इसको बोलतें इंगलिज में अब यहां पर देखो GST से related एक को और क्यूशन यहां पर यह बनता है कि जो GST काउंसिल है इसका मुख्याल है कहां पर है GST काउंसिल के बात करें तो इसका मुख्याल है नईदिल्ली में और यहां पर देखो GST ये एक की बात करें तो सबसे पहले वो कौन सा देश है जिसने GST लागू किया तो सबसे पहले किस ने किया France ने next यहां पे question है कि जो GST इसको लागू करने वाला पहला देश कौन सा था अब यह भी मैंने इसका answer बता चुकी हूं सबसे पहले GST किस देश ने लागू किया France ने answer हो जाएगा France यहां पे correct answer हो जाएगा France की राजदानी किया है Paris नेक्स्ट यहां पर Qution है कि भारत में स्वेत करांति का जनक किसे माना जाता है, यह यहां पर पूचा है, ध्यान दीजिएगा स्वेत करांति का पूचा है और इसके लिए आप्सन हैं, आप्सन A, Dr. Varghis Kourian, या फिर आप्सन B, Dr. S. K. भारदुआज, या फिर आप्सन C, मोरा पूछा जाता है जाती है additional Creator वर्गीस कूरियन को और अगर एक क्रांति का पूछा जाता तो क्या आंशर थे होता तो हुआ ख analyt क्रांति का जनक मानना जाता है doctor MS स्वामी नाथन को पर नेश्त देखिए क्यों से ऊअ है कि भारत में हरित क्रांटी का जनक कौन थे किसे माना जाता है है्षरेट क्रांटी का जनक पूर्षिय करेक्ट आंसर हो जाएगा स्बसfor so से और हम यहां भारत की बात होगी है तो क्यों नishops अभे कि विशेट हरित क्रांती के जनक किसे माना जाता है कौन है विस्व में हरित क्रांती के जनक options यहाँ पर दिये है Norman E Board Log या फिर option B MS Swaminathan या फिर BP Pal या फिर GS Kuz तो correct answer होगा option A correct answer हो जाएगा और देखो यहाँ पर देखा विस्व में जो हरित क्रांती के जनक है वो है Norman E Board Log और अगर भारत का पूछा जाता तो उस case में आपका answer हो जाता MS Swaminathan next देखिए next question है कि जो making India कारे करम है इसका जो logo है यह क्या है यह यहाँ पर पूछा है इसके लिए options दे रहे हैं बाग, चीता, हाती या फिर सेड तो correct answer हो जाएगा option D यहाँ पर correct answer है next यहाँ पर question पूछा है कि भारत सरकार ने जो note बन दिये इसकी गोशना कब की तो यहाँ पर options दिये हैं 8 सितंबर 2017 को या फिर 15 अक्टुमबर 2017 को या फिर 8 नॉमबर 2016 को या फिर 31 दिसंबर 2016 को guys वैसे तो देखिए इस question का answer definitely सबको पता होगा काफी important question है और देखिए यहाँ पर जो answer होगा कि भारत सरकार के द्वारा जो note बन दि की गोशना की गई थी यह की गई थी 8 नॉमबर 2016 को तो answer हो जाएगा option C next question पूछा गया कि निमल लिकित में से किसे अर्थ कौन से वो अर्थ सास्त्री है जिनको अर्थ सास्त्र यानि economics जो है इसका जनक father of economics किसे कहा जाता है यह यहाँ पर पूछा गया है guys अर्थ सास्तर का जनक तो अर्थ सास्तर का जनक किसे कहा जाता है Adam Smith को आंसर जो हो जाएगा option C है यह यहाँ पर correct answer होगा next यहाँ पर question पूचाए कि इन में से कौन भारत सरकार का मुख्य बैंकर है options यहाँ पर दिये हैं Bank of India, State Bank of India, Rejo Bank या फिर Punjab National Bank तो correct answer हो जाएगा option C है यहाँ पर correct answer हो जाएगा RBI, Rejo Bank of India है यह भारत सरकार का मुख्य बैंकर है अब यहाँ पर देखो RBI की बात हुई है तो guys RBI यानि की Rejo Bank of India इसे related facts जानना बहुत जरूरी है बहुत बार exam में पूछा जाता है कि RBI का headquarter कहाँ पर है तो guys RBI की बात करें तो आम note down कर सकते हो इसका headquarter है मुंबई में और इसकी stopना की बात करें तो 1 April यहाँ पर देखो लिख रही हूं मैं 1 April 1935 को guys RBI की stopना हुई 1934 act के दोरान यह भी आपको याद रखना है और वर्तमान में RBI की governor कौन है सकतिका दास एक और चीज याद रखने है कि जो RBI यह रिजो बैंक आफ इंडिया है इसका राष्टे करन कब हुआ तो guys पूचा है कि जो भारती हां एक सेकेंड यहां पर इसक्यूशन करने से पहले पिछले क्यूशन पर करते हैं देखो यहां पर आंचर हम देख चुके इसक्यूशन का और RBI से रिलेटेड सारे फैक्ट्स भी बता दिये हैं तो guys देखें वापस से इसक्यूशन पर इसलिए आया है क्योंकि यहां पर जो इसमें ऑपस में जो बैंक दे रखें उनका हैड़कॉर्टर जानना बहुत ज़रूरी है कई बार पूचे जाते हैं इस तरह की क्यूशन तो यहा आप नेशनल बैंक की बात करें तो इसका हैड़कॉर्टर न्यूडैली में नेक्स यहां पर क्यूशन पूचा गया है कि भारती रिजो बैंक का राष्ट्य करन कब हुआ तो अभी मैंने बताया था जो रिजो बैंक है आर बी इसका जो राष्ट्य करन हुआ यह वा और ऑफशन c करवन्च या फिर ऑप्शन d किसी विशय का पूर्ण विवक करण तो इहां पर अगर बात करें हवाला की तो हवाला जो है यह किसी मत्विदेसी मुद्रा है इसका एवेद कारोबार है तो आंसर हो जाएगा ओप्शन बी नेक्स यहां पर क्यूशन पूचा ग नेक्स्ट यहां पर क्यूशन पूचा गया कि किस भारतिय राज्जे में सबसे अधिक हवाई अड्डे हैं अप्शन ए दे रखा है महाराश्ट या फिर नई दिल्ली या फिर पंजाब पंजाप ने सौरी पस्चिम बेंगल या फिर गुजरात तो यहां पर पूचा है कि कौ यहां पर पूचा गया है ऑप्शन यहां पर दिये वहें 12 13 14 या फिर 15 तो देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम बात करें तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यहां पर करें तो 17 होती है हिंदी और इंगलीस है इसके अलावा और 15 लेंग्वेज होती है ना यह देख दिए नेक्स देखिए क्यूशन है यहां पर कौन सी संस्था भारत में राजकोशिय नीती तयार करती है यहां पर पूचा है ओप्शन देर के वितमंत्राले या फिर आर्बी या फिर नीती आयोग या फिर S.B.I. तो करेंक्ट अंसर हो जाएगा यहां पर वितमंत्राले य यह राजकोशिय नीती तयार करती है नेक्स यहां पर क्यूशन पूचा है कि जो 2000 का नोट है इसका हमें बताना है कि 2000 के भारती नोट पर चपा जो मंगल यान है यह क्या दरसाता है यह यहां पर पूचा है और इसके लिए यहां पर चार आप्सन यहां पर दे रखे हैं तो पूचा गया है कि operation flood कारे करम है यह किस पर केंद्रित था उप्सेंज दे रहें कि सिचाई सुईधा को बढ़ाने या फिर बार नियंतरन या फिर दुख दूत पादन बढ़ाने या फिर प्रचुर मात्रा में अनाजो का उत्पादन बढ़ाने तो correct answer जो हो जाएगा उप्से C है यहां पे this question का correct answer होगा नेक्स ने-खें अर्थी विवस्ता को गती देने वाला परीवयन का जो मुख्य सादन है यह क्या है तो जो भारती अर्थ विवस्ता की बात करें तो इसको गती देने वाला परीवयन का जो मुख्य सादन है वह है railway आंसर जो हो जाएगा option ए यहा के लिए तो गैस यहां पर सेवा करका पूचा है तो भारत में सेवा करकी बात करें तो 94-95 में इसको प्रारम किया गया था तो आंसर हो जाएगा option A correct answer है next यहां पर question पूचा गया कि RBI के दुआरा जारी 50 रुपई के मुल्य के जो नया note है कि जो नया note है इसके पीछे निमर लिकित में से किसका चित्र चपा होगा है तो इसके पीछे चपा हुआ है 50 रुपीज की बात करें तो हम्पी के फत्रों से बना जो रट है इसका चित्र है औरफिक ामेंशन है इसका चित्र बात करें वो है 135 mm, हाना, तो यह हम देख चुके है, answer D, यहाँ पर correct answer है, अच्छा, एक और कुसे नहीं हाँ से बनता है, कि जो 50 रुपए का नया note है, उसका color भी आपको पताओना चीए, तो color है, fluoroscent blue, अर यहाँ पर देखो, mangalian की बात करें, तो यह किस पर है, guys, mangalian की बात करें, तो साची स्टूप की बात करते हैं, तो साची स्टूप है, वो 200 के note के पीछे है, और यहाँ पर अगर देखो, यह 200 के note की, dimensions की बात करें, तो 66 x 146, यह dimensions के, और 200 का note है, इसका जो color है, वो है bright yellow, यह भी आपको याद रखना है, अब यहाँ पर लाल किला की बात करें, तो लाल क पीछे बना हुआ है, और यहाँ पर देखो, 500 का note है, इसके dimensions क्या है, तो guys, इसके dimension है, 66 x 16 mm x 150 mm, यह है इसके dimension, और color क्या है, स्टोन ग्रे, सारी चीजी यहाँ पर clear कर दी है, नेक्स देके, क्यूशन है कि बारत में, राष्टिय जो आई है, इसकी गन्ना, निमन लिकित में से किसके दवारा की जाती है, तो राष्टिय आई की गन्ना, पूछी गई है, तो guys, यहाँ पर भारत में, राष्टिय आई की गन्ना की बात करें, तो किसके दवारा की जाती है, केंद्री सांकी की संगठने इसके दवारा, answer जो हो जाएगा, option C है, यहाँ पर correct answer है, next सबसे पहले सरो पर्थम राश्टी यह जो है नेश्नल इंकम जो है इसका आंकलन यानि कि कि इसकी कैलकुलेशन की द्वारा की गई तो सबसे पहले की गई थी दादा भाई नेरो जी के द्वारा अंसर जो हो जाएगा Option C यहां पर इस क्यूशन का पूचा गया कि राष्टी ग्रामिन स्वास्ते मिसन की बात करें तो यह शुरूआ अप्रेल 2005 में आप्सन ए है यह इस क्यूशन का पूचा गया इस देके वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ जादा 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 वीडियो को शेयर कर यह किस देश में हुई थी तो पहली औझ्योग आप्सन बी प्र।न डेल यह हमारा इस क्यूशन का का रहाए रहा इंपोटिंट इतना ही करते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए जद़ जब वीडियो को शेर कीजिए और अभी तक आपने चेनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो उनलाइन क्लाशेश YouTube चैनल को सब्सकाइब कर ले साती साथ घंटी कीचिन को जर से मिल जाएगा थैंक्यू फॉर वाचिंग